नेक्स्ट पॉइंट अगें अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के रिलेटेड अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का ही ये पॉइंट है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ओके लास्ट तैम हमने देखा नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर और इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर कितना होता है फॉर्मिल्वीला क्या है जी च प्el डएनल में रखना नेक्स्ट अल्टरा फिल्टरेशन में जी अफ आरा का मतलब क्या है Glomerular Glomerular Filtration rate Glomerular Filtration rate Filtration Rate Glomerular Filtration rate Called as a GFR Most common question GFR कितना होता है 125 ml per minute 125 ml per minute एक single minute में 125 ml primary urine तयार हो रहा है लेकिन हम daily कितना urine output करते हैं volume कितना है urine output कर generally 1 to 1.5 liter हम generally exit export करते हैं urine output की value है और यहां लिखा है GFR का rate कितना है 125 ml per minute single minute में इतना filtrate तयार हो रहा है GFR कहां तयार हो रहा है यहां ओके blood filter होने के बाद जो भी urinary space में इसे urinary space भी बोलते हैं और capsular space urinary space में filtrate तयार होगा मतलग primary urine कितना तयार हो रहा है 125 ml per minute अगर पर hour निकाला जाये तो कितनी वैले होगी and per day चलिए बताई 125 ml per minute तो एक घंटे के लिए कितना filtrate तयार होगा 7500 ml per hour filtrate that is the primary urine per day into 24 18 ml ml अब इतना लिखने के बज़ाएं हम लिख देते हैं 180 लीटर यह कोशन आपको जन्डरल पूछा गयता है per minute GFR कितना है और per day GFR कितना है ठीक है अब comparison 125 ml per minute 180 लीटर per day 180 लीटर per day filtrate तयार कर रहा है हमारे किद्नी लेकिन हम 180 लीटर यूरीन इलिमनेट नहीं कर रहे है हाली कितना यूरीन इलिमनेट कर रहे है 1 to 1.5 लीटर यूरीन इलिमनेट कर रहे है इसका मतलब ये जो primary urine है इस में से बहुत ज़्यादा मात्रा में अब क्या होता है यूरीन रियप्सॉप किया जाता है करेक्ट मतलब यहां up to 178 to 179 लीटर यूरीन रियप्सॉप किया जाएगा इसका मतलब करेक्ट इसमें से 178 to 179 लीटर यूरीन गेट primary urine गेट रियप्सॉप गेट रियप्सॉप और यह है हमारी हमारी second process that is the second mechanism क्या है ultrafilkration urine formation का selective reabsorption अब कैसे वो रियप्सॉप करेगा ओके ठीके कितना GFR तयार हो रहा है हमारा 125 ml per minute अब यह जो GFR तयार हो रहा है इसके लिए हमें required है अब RPO that is renal plasma flow that is renal plasma flow यह भी question पूछ जाता है renal plasma flow तो generally जब इस affront and effront arteriol से blood कहाएगा इस network में और यह filter होगा तो उसका volume होता है 650 ml blood पास होने के बाद वो 125 ml GFR तयार कर रहा है समझ में आ रहा है 650 ml blood पास करने के बाद वो कितना filtrate तयार कर रहा है 125 ml filtrate तयार है renal plasma flow मतलब kidney में से कितना blood nephron में जाने के बाद कितना filtrate फोगा तयार कितना 650 ml approximately 650 ml of blood इसने पास होने के बाद कितना बन रहा है हमारा 125 ml filtrate as it is per minute per minute ठीक है तो whole blood अगर kidney में से transfer होना है तो कितनी minutes लगेंगे whole blood 650 ml per minute है तो generally हमारे body में 5 liter blood है मतलब 5000 ml चलिए निकालिए मतलब kidney में कितना blood transfer होने कितने minutes में पूरा whole blood हमारे body का filter होगा कितने minutes में कितने per minute 650 ml blood pass हो रहा है kidney से yes चलिए बताईए कितने कितने minutes में whole blood filter होगा बताईए बताईए approximately 8.6 minutes 8.6 minutes approximately में whole blood transfer होगा तो next question इच मिनिट में इतना blood transfer हो रहा है रिनल प्लाज्मा फ्लोग 6.50 7.6 minutes ठीक है आगे पीछे अगर जाएंगे तो 7 to 8 minutes में हमारा whole blood अब क्या होगा filter होगा next अगर 7 to 8 minutes में या 10 minutes लेलो 10 minutes में सपोज हमारा whole blood filter हो रहा है तो दिन में कितनी बार हमारा blood filter होता है एक घंटे में ही लेलो एक घंटे में 6 से 7 बार blood filter हो रहा है एक घंटे में दिन में 7 into 24 जितना भी होगा मतलब सपोज जिस भी human being का dialysis करना होता है वो दिन में कितनी बार करते होंगे जाते से ज़ादा एक बार लेकिन हमारी की इदी natural तरीके से जो blood filter कर रहे है वो दिन में unlimited times 168 मतलब 170 times blood हमारे body का daily filter हो रहा है तो 160 या 2 हम कितनी बार dialysis कर पाएंगे उस patient का एक दिन में एक बार जाता से जादा लेकिन उसमें कितना blood filter होगा एक ही बार फिल्टर होगा ना एक ही बार बलड फिल्टर होगा लेकिन हमारी kidney daily ये pre-process हमें दिन में इतनी बार blood filtration की provide कर रहा है ठीक है इट इस कोड़ ऐज़ जी ओफार एंट इस कोड़ जार रिनल प्लाजमा फ्लू जी ओफार समझ में आया 125 ml blood per minute और पर डे 180 लिटर ये दोनों mostly पुछ रहते है पर डे और पर मिनिट कितना जी ओफार तयार हो रहा है और कितना ml blood pass करने के बार 650 ml blood pass करने के बार 150 ml, 125 ml blood filter rate पैयार हो रहा है इट इस कोड़ अज़ फिल्ट्रेशन फ्रेक्शन इट इस कोड़ अज़ फिल्ट्रेशन फ्रेक्शन का मतलब क्या है filtration fraction GFR minus sorry divided by RPF into hundred G filtration fraction मतलब GFR divided by RPF into hundred इतना एका GFR divided by RPF into 100 it is called as a filtration fraction ये भी कोश्चन पुचाता है filtration fraction कितना है kidney का निकालो GFR 125 ml RPF 650 ml into 100 yes 90 90 19.2 19.2 आ रहा है 19.2 actually into 100 किया न इसको 19.2 actually इसे 20% हम लिख सकते से 19.2 okay filtration fraction okay तो इस अबाउट GFR kidney को कितने percent में blood supply दिया जा रहा है कितना percent blood kidney को supply हो रहा है कितने percent में blood kidney को supply हो रहा है 20 to 25% सब से उपर kidney है 20 to 25% okay तो उसमें हमने 20% की हिसाब से निकाला था I think कितना ml blood correct अगर 25 से निकालोगे तो 250 correct मतलब 1250 ml blood 25 ml 25% की हिसाब से निकाला जाए तो 1250 ml blood kidney को supply किया जा रहा है ठीक है मतलब बोथ kidneys को directly बोथ kidneys को इतना blood supply किया जा रहा है 65 65 sorry 625 625 और यहाँ हमने लिया है 650 ठीक है तो इसमें से दो हाफ-ाफ डिवाइड करो इस kidney को इतना blood supply हो रहा है और वो blood को filter कर रहा है ठीक है तो इस अफ दो अफ रहा है अफ लिवाइड रह प्रीण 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 फ्रीण कॉ समाझ में? और इसमें ना थी का रहा है इतना फिल्ट्रेशियख्ख्या GFI ड़एडिएर रहल प्रीफ hurी रहीड दो बादरiğ दून is called as a filtration fraction ठूख्य epetto झाल झाल